दनातन धर्म सूर्य उभराक शात्र वीरो उठो चलो नमस्कार हिंदु आतंकवाद तथा भगवा आतंकवाद जैसे तथ्य हीन शब्द स्वार्थी राजनेता और प्रसार माध्यमों के अभद्र गठबंदन से जन्मे है हिंदु आतंकवाद इस शब्द का खंडन करने के उद्देश से मैंने मेरे अधिवक्ता आदरणिय संजीव पुनालेकर जी के मारगदर्शन में मालेगाव बंवी स्पोर्ट के पीछे का अधुरु शहात यह पुस्तक लिखी हिंदु आतंकवाद शब्द के विरोध में इस पुस्तक के कारण कैसे कार्य हो रहा है इस विशे में आपको बताना चाहूंगा ततपुर्व मैं मेरी पुरुष्ट भूमी संग्षेप में बताता हूं आमी पाचपूते नामक एक मराठी नाटक था जिसमें महाभारत का अनादर किया गया था हिंदु जनजागरुती समीती इस धर्मद रोही नाटक का विरोध आरंब से कर रही थी वर्ष 2008 के जून माह में महराष्टर के ठाने शहर में गड़करे रंगायतन नामक एक नाट्टे गुरुः है उस नाट्टे गुरुः में इस आमी पाचपुते नामक धर्मद रोही नाटक का एक प्रयोग होने वाला था यह प्रयोग आरंब होने के पूर्व नाट्टे गुरुः के वाहन तल में एक विस्फोट हुआ अब हिंदु जन जागूती समीती आरंब से इस नाटक को विरोध कर रही थी इसलिए पूर्वा ग्रह से गृस्त होकर महराष्ट के आतंकवाद विरोधी दलने सनातन संस्ता के सादक और हिंदु जन जागूती समीती के कारे करताओं की जाँच आरंब की इससे कुछ निश्पन्द नहीं हुआ फिर बे अंत में कॉंग्रेस शासन के आदेश से महाराश्टर के आतंकवाद विरोधी दल ने मेरे साथ अन्य पांच लोगों को इस प्रकरण में बंदी बनाया जो अप्राध हमने किये ही नहीं थे उसकी स्विक्रूती देने के लिए हमारा शारिरिक और मानसिक उत्पिडन किया गया जो इतना अमानविय था जिसका वरणन शब्दों में करना कठिन है इस प्रकरण में हम पर जो अभियोग चला मुंबई के 17 नहयले में तीन वर्ष अभियोग चलने के बाद मुंबई 17 नहयले ने हम 6 लोगों में से 4 लोगों को निर्दोष मुक्त किया और हम दोनों को 10 वर्ष कारवास का दंड दिया उसमें से आधा मतलब 5 वर्ष कारवास भोगने के बाद मुंबई उच्चे नहयले ने मुझे जमानत पर मुक्त किया जब यह अभियोग चल रहा था उस समय में मुंबई के प्रसिद्ध आर्थरोड कारवास में बंदी था उस समय मालेगाव विस्फोट में बंदी बनाये गए हिंदू और मुसलमान ऐसे दोनों आरोपियों से मेरा परिचय हुआ उनसे अनेक चर्चाए हुई उनकी कवटुमिक प्रुष्ट भूमि कैसी है उनका अभियोग की सत्यता क्या है पुलिस ने उनके साथ कैसा व्यवाहर किया इन सब विश्वपे चर्चा हुई उनके अभियोग के संबंद में जो भी साहित्य उनके पास था उसका अभियास करने का आउसर मुझे मिला और ये चर्चा और अभियास से एक महाभयंकर हिंदू विरोधी शड़यंत्र मेरे सामने स्पष्ट हुआ जो हिंदू विरोधी शड़ेंत्र मेरे सामने स्पष्ट हुआ उसे हिंदू समाज के सामने लाना है और वो मेरा कर्तव्य है ऐसी भावना मेरे मन में निर्माण हुई और यह कर्तव्य निभाने के लिए एक पुस्तक लिखना चाहिए ऐसा विचार भी मन में आया परंतु कारागार में होने के कारण उस विशे में मैं कुछ कर नहीं पा रहा था आगे कारागार से मुक्त होने के बाद मेरी यह भावना और विचार मैंने मेरे आधिवकता संजीव पुनालेकर जी के सामने रखे उनोंने पुस्तक के लेखन को अनुमती दी और उसके आगे जाके जो सहाय आवश्यक रहेगा वो देने का आश्वासन भी दिया उस अनुसार उन्होंने दोनों अभियोगों के आरोप पत्र पुरवणी आरोप पत्र सुचना के आधिकार में मिले जानकारी समय समय पर वृत्त पत्र में प्रकाशित हुए लेख और वृत्त तथा दोनो अभियोगों के आरोपियों ने समय समय पर जो उच्च नयलय में याचिकाय की थी और उस पर नयलय ने दिये निर्णय यह सब सहित्य मुझा अभ्यास के लिए दिया फिर आधरणिय पुनालेकर जी ने दिया सहित्य कारागार में कईदियों से हुई चर्चा उनके पास जो मन में थी जो मैं कहीं लिख नहीं पा रहा था उस सब का मेरी बुद्धी के आनुसार एकत्री करण कर पुस्तक के एक एक प्रकरण के रूप में मैं लिखता गया विधी के दुरुष्टी से अर्थात कानून की दुरुष्टी से उसकी जांच आधरनिय पुनालेकरजी ने की और मालेगाओ बंबी स्पोर्ट के पीछे का अदुरुष्य हात यहाँ पहला मराठी पुस्तक मुद्रित होने के लिए सिद्ध हुआ इस पुस्तक के विशे में एक विशेश बात में यहाँ बताना चाहता हूँ कि पुर्वा युष्य में मैंने कभी वर्तवान पत्र में छोटा सा लेख भी नहीं लिखा था लेकिन यहाँ पुस्तक लिखना है ऐसा निश्चित होने के बाद 45 वे दिन यहाँ पुस्तक मुद्रित होकर आ गया था इश्वर की कुरुपा और आशिरवात से ही यह संभव हुआ ऐसी मेरी दुरुडश रद्धा है और इस पुस्तक के लेखन के लिए इश्वर ने मुझे चुना इसलिए मैं इश्वर के चरणों में अनन्त कोटी कुरुतग्य हूँ जयतो जयतो हिंदु राश्ट्रम जयतो जयतो हिंदु राश्ट्रम जयतो हिंदु राश्ट्रम झाल झाल